नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको उत्तर प्रदेश के देवरिया डिस्ट्रिक्ट के हिस्ट्री की एक ज़लक दिखाने जा रहे हैं. देवरिया, जो अपने हिस्टॉरिकल और कल्चरल प्लेसिस के लिए फेमस है, एक important प्लेस रखता है. देवरिया का नाम देव और आर्य शब्दों से मिलकर बना है जिसका मतलब है House of Gods इस डिस्ट्रिक्ट का एंशेंट नेम देवपुरी था जो वेडिक पीरियड में एक इंपॉर्टन्ट रिलिजिस प्लेस था महाभारत और रामायन पीरियड में भी इस एरिया का मिंशन मिलता है कहा जाता है कि भगवान राम ने अपने एक्जाइल के दौरान इस एरिया में कुछ टाइम बिताया था मुगल पीरियड में देवरिया एक इंपॉर्टन्ट ट्रेट सेंटर बन गया यहां के बिजनिस्मेन ने कपड़ा, अनाज और अदर थिंग्स का व्याबार किया, जिससे यह एरिया financially strong हुआ. ब्रिटिश रूल के दौरान, देवरिया का development quickly हुआ. यहां के लोगों ने freedom struggle में भी important role निभाया. देवरिया का sacrifice और struggle Indian history का एक important chapter है. इंडिपेंडन्स के बाद, देवरिया ने education, health और social development में भी important progress की है. यहां की culture, art और literature आज भी लोगों को inspire करती है. आज देवरिया एक developed district है, जो अपनी historical places और cultural richness के लिए जाना जाता है. धन्यवाद दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपको देवरिया के history की यह short journey पसंद आई होगी. प्लीज हमारे चैनल को subscribe करें और इस वीडियो को like और share करें.